हेलो दोस्तों, ये है Rudraksh का पौधा जो मैं नर्सरी से दिसंबर में लेकर आया था। तब ये बहुत छोटा था, इसमें अब फूल बनने लगे हैं, लेकिन हमारे यहाँ गर्मी बढ़ने के कारण इसके पत्ते, ये देखिए, वो झुलसने लगे हैं, निशान साफ दिखाई दे रहे हैं। जब से लाया हूँ तब से इसकी मैं बहुत केयर कर रहा हूँ। जैसा कि आप सबको पता है, Rudraksh का पेड़ अन्य वृक्ष की भांति ही होते हैं। इसके पत्ते आकार में लंबे हैं और चौड़े हैं। हमारे धार्मिक ग्रंथों में Rudraksh के महत्व की खूब चर्चा की गई है। हर तरह का Rudraksh किसी न किसी रूप में लाभकारी बताया गया है। एक मुखी से लेकर चौदह मुखी तक होते हैं और सभी के अपने अपने गुण और लाभ हैं। इसकी मेडिसिनल वैल्यू भी काफ़ी है। Rudraksh के वृक्ष भारत समेत विश्व के अनेक देशों में पाए जाते हैं। यह भारत के पहाड़ी क्षेत्रों तथा मैदानी इलाकों में पाया जाता है। उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, बंगाल, हरिद्वार, गढ़वाल, देहरादून, गंगोत्री और यमुनोत्री के क्षेत्र में मिलते हैं, असम में, मध्य प्रदेश आदि। दक्षिण भारत में नीलगिरी और मैसूर में तथा कर्नाटक में भी Rudraksh पाया जाता है। रामेश्वरम में भी Rudraksh के वृक्ष पाए जाते हैं। पचास से 200 फीट तक ऊंचाई होती है। इसके फूलों का रंग सफ़ेद होता है। इसका आवरण हरा या नीला होता है। इसके सूखने पर इसका आवरण या छिलका हटाने पर अमूल्य Rudraksh या गुठली के रूप में होता है। बस यही मैं कोशिश कर रहा हूँ कि यह पौधा इस गर्मी सरवाइव कर जाए और बच जाए और मेरी ये मेहनत रंग लाए।